Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप लोग देख रहे हैं कि डेली आपकी एकदम कंटिन्यू क्लास चल रही है और ये जितने भी क्वेश्चंस पढ़ाए जा रहे हैं आपको, एक बात जान लीजिए बेहद इंपॉर्टेंट है और देखिएगा कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि आप लोग इन क्वेश्चंस को बिल्कुल मत छोड़िए, फिर भी आप लोग कहीं ना कहीं छोड़ रहे हैं, काफ़ी बच्चे हैं जो छोड़ देते हैं। सबको बताना चाहेंगे कि ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक चीज़ जान लीजिए एग्जाम के बारे में, आपका जो योज, अ, क्या बोलते हैं शिक्षा आयोग जो बन रहा है, नया आयोग बन रहा है, वो लगभग आपकी इतना समझ लीजिए एक, एक महीने के अंदर, एक महीने में पूरा पूरा चांस है कि आयोग पूरा कंप्लीट हो जाए, ठीक है। मतलब एक से डेढ़ महीने उसमें दिया है ना, बीस से पच्चीस दिन के अंदर आपका आयोग पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो बस इतना समझ लीजिए कि आपका हम मानते हैं एक से डेढ़ महीने में आयोग पूरा कंप्लीट हो जाएगा, मतलब पंद्रह जनवरी के पहले पहले लगभग हम मान के चलते हैं। तो आपका एग्जाम जो है ना बहुत जल्द ही कंडक्ट हो जाएगा, मतलब मान लीजिए आपका एग्जाम फरवरी या फिर मार्च के लगभग हो सकता है, ठीक है। तो आप लोगों को फरवरी और मार्च को टारगेट करके ही एग्जाम की तैयारी करनी है आप, ठीक है। और एक चीज बताएं, जितने हम क्वेश्चन सब करवा रहे हैं बिल्कुल मत छोड़ना, ठीक है। सेम टू सेम क्वेश्चंस देखिएगा, आपको एग्जाम हॉल में मिलेगा देखने को, ठीक है। समझ में आ रहा है ना जो हम कह रहे हैं, ठीक है। और बात एक चीज, सत्रह दिसंबर से जो आपकी सत्रह दिसंबर से रात को आठ बजे क्लास चलेगी, रात को आठ बजे क्लास चलेगी, उसमें आपकी रैपिड फायर क्लास होगी। कौन सी क्लास होगी? रैपिड, रैपिड फायर क्लास होगी। और इसमें आपका पंद्रह मिनट में कम से कम पचास से साठ क्वेश्चंस बिल्कुल फायर की तरह होंगे। और ये क्वेश्चंस जो होंगे ना वो देखिएगा, वो वही क्वेश्चन होंगे जहां से कंपटीशन हाई होता है। मतलब कि वो क्वेश्चंस जो आपका कंपटीशन का जो लेवल होता है ना वो बढ़ा देते हैं आपके एग्जाम में, जहां से आप लोग ये बोलने लगते हैं कि ये क्वेश्चन जो है आ, मतलब आउट ऑफ सिलेबस है। आप लोग बोलते हैं ना एग्जाम में कुछ ऐसे अटपटे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आप लोग बोलने लगते हैं कि मैम ये तो आउट ऑफ सिलेबस है या फिर हमने पढ़ा ही नहीं है। तो वही क्वेश्चंस जो मोस्ट सिलेक्टेड क्वेश्चंस होंगे वो हम पंद्रह मिनट की क्लास डेली रात में आठ बजे लिया करेंगे और वो क्लास का नाम है रैपिड फायर। और आज ही हमने सत्रह दिन पहले से शेड्यूल भी लगा दिया है ताकि आप लोगों को सभी को मालूम हो सके। और वो जो रैपिड फायर क्लास होगी TGT, PGT, LT grade सभी एग्जाम के लिए इक्वली है, लेकिन अभी एग्जाम लगा हुआ है टीजीटी पीजीटी वालों का, इसलिए हमने उसमें मेंशन कर दिया है टीजीटी पीजीटी, ठीक है। लेकिन वो जो एक, अ, सभी के लिए होगा, ठीक है। हाँ, चलिए तो शुरू करते हैं, ठीक है। 17 दिसंबर से आपको सभी को शाम को 8 बजे जुड़ना है। अभी पहले से ही लगा दिया हमने शेड्यूल, नहीं देखा है तो लाइव वाले सेशन में जाकर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। पूछा गया है निम्न में से ऑप कलाकार कौन है, बताइए। एंडी वारहोल हैं, कीथ क्लूजनर हैं, वासरली हैं, रूबेंस हैं, बताइए। हाँ शाबाश, वेरी गुड, सभी लोग आते जा रहे हैं, शाबाश। हाँ हमारे साथ काफी बच्चे जुड़ चुके हैं, रीना कुमारी हैं, आरती यादव हैं, ए टू जेड इंडिया है, अनुपम, सुमित, राहुल, विनोद, विक्की, पवन, सस्मिता, प्रेमलता, बाबू, ज्ञानेंद्र, गौतम, राहुल, अंश, कोमल, काफी सारे बच्चे हैं, कुमुद है, काफी सारे बच्चे हैं। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग। हाँ अंश जी भी हैं। चलिए शाबाश, वेरी गुड। आंसर करेंगे फर्स्ट का क्या होगा, ऑप कलाकार पूछा गया है कौन सा है, तो आंसर आप लोगों का आना चाहिए फटाफट से, एंड सभी बच्चे कर भी रहे हैं आंसर, शाबाश। बिल्कुल आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा, ये विक्टर वासरली जो हैं ये ऑप कलाकार हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछा गया है पॉप कला का जन्म कहाँ पर होता है, इंग्लैंड में, चीन, अमेरिका, भारत। बताइए क्या होगा सेकंड का आंसर। पॉप कला का जन्म कहाँ पर होता है, सभी बच्चे बताएंगे। सेकंड का क्या होगा, पॉप कला का जन्म कहाँ होता है। वेरी गुड, ऑप्शन ए होगा, ये इंग्लैंड में होता है, ठीक है। कहाँ पर, इंग्लैंड, ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन है, बताइए। जैक्सन पोलाक हैं, एंडी वारहोल हैं, वासरली हैं, पॉल क्ली हैं। बताइए, सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जितने करवा रहे हैं छोड़ना किसी को भी नहीं है, ठीक है। हाँ बताएंगे सभी लोग। पॉप कलाकार पूछे गए हैं सबसे प्रसिद्ध, हम्म आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ये हैं एंडी वारहोल, बहुत ज्यादा फेमस थे पॉप के मामले में, ठीक है। आगे चलते हैं, एंडी वारहोल कौन से आंदोलन से संबंधित है, बताइए। जस्ट अभी पढ़ा है, बस उसी को उल्टा करके पूछ लिया है यहाँ, सभी बताएंगे। एंडी वारहोल जो है वो कौन से आंदोलन से संबंधित है, मतलब कि दिमाग नहीं लगाना है, अभी जस्ट पढ़ा है ऊपर। हाँ ऑप्शन डी होगा, ये है पॉप art से संबंधित है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछा गया है पॉप कला शैली किसने आरंभ की थी, कोकोश्का ने, वसारी ने, बोलार्ड ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। हाँ आ जाओ, चलिए कोई बात नहीं, आ जाइए। फिफ्थ का क्या होगा, पॉप कला शैली किसने आरंभ की थी, पॉप की बात हो रही है, वेरी गुड, ऑप्शन बी होगा जॉर्ज वसारी ने, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा कला आंदोलन है जो गति पर आधारित था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बताइए। दादावाद, भविष्यवाद, किरणवाद, प्रभाववाद। सिक्स का हम्म, आंदोलन जो है गति पर आधारित पूछा है, बिल्कुल आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ये है भविष्यवाद, ठीक है, बिल्कुल गति से बढ़ रहा है, इतना समझ लीजिए ट्रिक से। आगे चलते हैं, भविष्यवाद जो है आधुनिक कला आंदोलन किसके द्वारा स्टार्ट होता है? बताइए। फ्रांस के कलाकारों ने स्टार्ट किया था, रूस के कलाकारों ने, हम्म चलिए इटली के कलाकारों से, जर्मनी के कलाकारों ने, बताइए क्या होगा आंसर सेवेंथ का? हाँ बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है इटली के कलाकारों के द्वारा क्या होता है, भविष्यवाद की स्टार्टिंग होती है। इतना आपको बिल्कुल से रट के रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, पूछा गया है भविष्यवाद का आरंभ कौन से देश में होता है? लीजिए वही क्वेश्चन है, बस आगे पीछे कर दिया गया है, बताइए क्या होगा? क्वेश्चन वही है, बस सोच नहीं है। हाँ बताइए, बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन ए, ये है इटली, ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं, शाबाश। हाँ लपक के लड्डू ले रहे हैं, बहुत अच्छा आंसर किया। क्वेश्चन पूछा गया है निम्न में से भविष्यवादी कलाकार कौन है? बताइए। कार्लो कारा हैं, देलाने हैं, आंसर है होल्डर हैं, बताइए। और एक चीज याद रखिएगा, एग्जाम ज्यादा अब डिले नहीं होगा, आप लोग बिल्कुल से फरवरी मार्च तक ही मान के चलिए कि आपका एग्जाम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि जैसे ही आपका आयोग बना ना तो सबसे पहले नजर आप ही के ऊपर जाने वाली है, तो आप लोग बिल्कुल से डटे रहिए एग्जाम के लिए। डिले हो जाए वो बात अलग है, लेकिन बिल्कुल से हाँ ऑप्शन ए होगा कार्लो कारा, ठीक है। हाँ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है निम्न में से एक्शन पेंटिंग के कलाकार कौन है? बताइए। एक टेंथ का एक्शन पेंटिंग, एक्शन नाम में ही स्पष्ट है जैक्सन, ठीक है, जैक्सन ने ही स्टार्ट किया था, याद रखना है, ठीक है, इनके कलाकार हैं। आगे चलते हैं, पूछा गया है कि चेल्सी गर्ल नामक जो फिल्म है ये किस पॉप कलाकार ने बनाई है, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बताइए। हाँ बताइए क्या होगा आंसर? हाँ टीजीटी पीजीटी वाले बिल्कुल तैयार रहें फरवरी मार्च के लिए, जितने क्वेश्चंस हो रहे हैं, और खुद से भी कोशिश, कोशिश करिए कि जितने भी ज्यादा एमसीक्यू सॉल्व करके आप लोग करिए। ऑप्शन बी एंडी वारहोल हो जाएगा, ठीक है, पॉप कलाकार पूछा गया है किसकी, चेल्सी गर्ल। आगे चलते हैं, एक्शन पेंटिंग का जन्म होता कहां पर है? बताइए। फ्रांस, अमेरिका, जापान, रूस। ट्वेल्व पे आएंगे। एक्शन पेंटिंग का आ, जो जन्म होता है वो कहां पर होता है?
बिल्कुल आंसर आपका बहुत सही आया है, ऑप्शन बी होगा अमेरिका में। नेक्स्ट है, जैक्सन पोलाक कौन से देश में रहने वाले कलाकार हैं? जर्मनी में, फ्रांस में, अमेरिका में, इंग्लैंड में। बिल्कुल सीरियस हो जाइए एग्जाम के प्रति। बताइए जैक्सन पोलाक जो है वो कौन से देश से संबंधित हैं? शाबाश, बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी ये अमेरिका में है। ठीक है, इतने से ही थोड़ा सा दिमाग लगा लेना कि अमेरिका में हो रही है और करने वाले यही हैं तो अमेरिका ही होगा। आगे चलते हैं, एक्शन पेंटिंग की उत्पत्ति कौन सी कला शैली से होती है? बहुत इंपॉर्टेंट, बताइए कहाँ से होती है एक्शन पेंटिंग की? पढ़ लो। फोर्टीन, घनवाद, अति यथार्थवाद, अभिव्यंजनावाद, अमूर्त अभिव्यंजना। वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर दिया है और बिल्कुल एक्यूरेट दे रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छी तैयारी है। ऑप्शन डी होगा ये अमूर्त अभिव्यंजनावाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट पर पूछा गया है चाइल्ड्स ब्लू वॉल किस पॉप कलाकार की कृति है? बताइए। फिफ्टीन, हम्म, चलिए बताएंगे सभी लोग फिफ्टीन का क्या होगा। चाइल्ड्स ब्लू वॉल किस पॉप कलाकार की कृति है? हाँ, आंसर बहुत अच्छा दिया है, ऑप्शन ए हो जाएगा जिम डॉइन। अच्छा ये बताइए, किसी को मालूम है कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? बताइए हमें थोड़ा सा, कम, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है बताएंगे सभी बच्चे, फटाफट से आंसर करेंगे। मालूम है कंप्यूटर के? <clears throat> शाबाश, वेरी गुड, चार्ल्स बेबेज हैं, बहुत सही। अच्छा बताइए, कंप्यूटर का पितामह अगर पूछ लिया जाए तो क्या होगा आंसर? कंप्यूटर के आविष्कारक तो हो गए चार्ल्स बेबेज, अगर कंप्यूटर का पितामह बोलता है तब आंसर क्या होगा बताइए? यही होंगे, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। हाँ <laughs> चलो आगे चलते हैं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलिए यहां तक हो गया, आगे चलते हैं। पूछा गया है अमेरिका में पॉप कला कौन से साल में आरंभ होता है? 1950 में, 56 में, 60 में, 64 में। हाँ बताइए, अमेरिका में पॉप कला जो है कौन से टाइम पर स्टार्ट होती है? 16, बिल्कुल। अरे यार ये क्या हो गया?
चलो ठीक है, पॉप कला पूछी गई है, अमेरिका में कब स्टार्ट होती है? तो आंसर की बात करेंगे, आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है 1960 में। ठीक है, आगे चलते हैं। ऑप art है, बताइए कैसी है? सजावटी कला है, घनवादी कला है, नेत्री कला है, समकालीन कला है, बताइए। <clears throat> हम्म सभी लोग बताएंगे ये जो ऑप art है ये कैसी है, बताइए जल्दी से। हम्म शाबाश, वेरी गुड, आंसर आपका बहुत सही आया है, ये है आपकी नेत्रीय कला। ठीक है, क्या पूछा गया है? ऑप art के बारे में। अच्छा बताइए जल्दी से, देखिए ऑप art के बारे में बात कर लेते हैं फटाफट से। ऑप art के बारे में याद रखना है, इसका आरंभ किसने किया है? विक्टर वासरली ने किया है। विक्टर वासरली का जन्म कहाँ होता है? हंगरी में होता है। ठीक है, याद रखना है। ठीक है, और नेत्रीय कला का जो मुख्य उद्देश्य होता है ना, वो मतलब कि चाक्षुष भ्रम होता है, मतलब कि आ, कुछ किसी चीज को देखकर आपको भ्रम हो जाए कि ये बना है कि ये बना है। ठीक है, इस तरह से होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर पूछा गया है विक्टर वासरली का जन्म कहाँ होता है। लीजिए वही क्वेश्चन पूछ लिया है, अभी जस्ट हमने आपको बताया है। बताइए विक्टर वासरली का जन्म कहाँ होता है, सभी बताएंगे। शाबाश, वेरी गुड, आंसर है आपका ऑप्शन ए हंगरी में। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। बताइए कौन सा कला आंदोलन है जो गति के चित्रण को लेकर चला था, बताइए क्या होगा। अभी ये क्वेश्चन पढ़ भी चुके हैं हम ऊपर, क्या होगा बताइए उन्नीसवें का। बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है भविष्यवाद। नेक्स्ट पे चलते हैं। एम एफ हुसैन ने अपना प्रसिद्ध इंस्टॉलेशन कौन से शहर में निर्मित किया था? दिल्ली, दिल्ली, भोपाल, कोलकाता। बताइए त्रिवेणी रविंद्र कहां पर, बताएंगे सभी लोग। एम एफ हुसैन ने अपना प्रसिद्ध इंस्टॉलेशन किस शहर में स्थापित किया था, बताइए। बिल्कुल ऑप्शन ए होगा, यह है त्रिवेणी कला संगम दिल्ली में। ठीक है, क्या होगा? दिल्ली में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पूछा गया है नेकचंद सैनी के द्वारा निर्मित जो रॉक गार्डन है ये कहां पर है, बताइए कहां पर है, और साथ में बताना है इसको आ, पूछा है कहां पर है। ठीक है, इसको बनाने वाले कौन थे ये भी बताना है। हम्म वेरी गुड, बिल्कुल आंसर तो आ गया है आपका, ये चंडीगढ़ में है, और बनाने वाले कौन है ये दिया ही है, नाम ही दिया है, नेकचंद सैनी ने बनाया था। ठीक है, और नेकचंद सैनी का मृत्यु पूछ ली जाती है तो याद रखना है इनका जून 2015 में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं, प्रसिद्ध installation theatre of the Abyss, इसके निर्माता कौन है, बताइए। प्रसिद्ध installation theatre of the Abyss के निर्माता कौन है, बताइए। हम्म ट्वेंटी टू, शाबाश, बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन बी, ये है हुसैन, ठीक है। अच्छा बताइए, किसी को मालूम है इंस्टॉलेशन जो शब्द है इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया था और कब किया था? मालूम है किसी को इंस्टॉलेशन जो शब्द है इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया था और इंस्टॉलेशन का सबसे बड़ा संग्रहालय जो है वो कहाँ पर है और ये कैसी, कितने आयामी होती है? बताइए, किसी को मालूम है इंस्टॉलेशन के बारे में? बताइए। <clears throat> देखिए इंस्टॉलेशन शब्द जो है ना ये सबसे पहले उन्नीस सौ अंठावन में प्रयोग किया गया था और किसके द्वारा किया गया था? याद रखना है एलन ग्रेको के द्वारा। किसके द्वारा? एलन कैग्रो के द्वारा, सॉरी उल्टा बोल दिया, कैग्रो के द्वारा, ठीक है, कैग्रो नहीं सॉरी कैप्रो, कैप्रो नाम था, हाँ कैप्रो के द्वारा किया गया था, ठीक है। और इंस्टॉलेशन जो है ना ये एक तरह की त्रिआयामी है, कैसी है ये? थ्री डायमेंशनल है, याद रखना है, ठीक है। और इंस्टॉलेशन का सबसे बड़ा संग्रहालय पूछ लिया जाता है तो आपको याद रखना है American museum of natural history का जो ये मतलब एग्जीबिशन लैब है ना, ये सबसे बड़ा इंस्टॉलेशन का संग्रहालय है। कौन सा? फिर से सुन लीजिए, American museum of natural history का जो मतलब एग्जीबिशन लैब है ये सबसे बड़ा संग्रहालय है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, पूछा गया है रोस्टर ग्राफिक्स एडिटर क्या है? बताइए। कंप्यूटर प्रोग्राम है, डिजाइन है, इंस्टॉलिंग प्रोग्राम है, फ्रेस्को टेक्निक है। बताइए 23 सभी लोग, सभी लोग बताएंगे 23 का। 23 अभी सारे क्वेश्चंस आएंगे, रुकिए। रोस्टर ग्राफिक्स जो है एडिटर ये क्या है? 23। हम्म, चलिए आंसर की बात करते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन ए, ये है कंप्यूटर प्रोग्राम है एक तरह का, ठीक है। अच्छा जल्दी से छाप के बताओ, एनिमेशन को सजीव बनाने के लिए कितने चित्र पर सेकंड रिकॉर्ड किए जाते हैं? किसी को मालूम है एनिमेशन को जो सजीव बनाया जाता है उसमें कितने चित्र पर सेकंड रिकॉर्ड किए जाते हैं? बताइए। 24, 25, 26, 23, क्या होगा आंसर? वेरी गुड, 24 होगा आंसर, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। पूछा गया है कंप्यूटर कला के लिए प्रसिद्ध जो चित्रकार है वो किस देश के हैं? स्पेन, भारत, फ्रांस, अमेरिका। क्या होगा आंसर? कंप्यूटर कला के लिए प्रसिद्ध चित्रकार किस देश के हैं? स्पेन, भारत, फ्रांस, अमेरिका। हाँ बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन डी, याद रखना है, ये है अमेरिका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अच्छा ये बताइए रिजोल्यूशन जो होता है आपका, रिजोल्यूशन, इसकी इकाई क्या होती है? मालूम है किसी को?
रिजोल्यूशन की इकाई किसको कहते हैं? रिजोल्यूशन की इकाई क्या है बताइए आप लोग। हाँ शाबाश, वेरी गुड कोमल ठाकुर, बहुत सही। डॉट पर इंच डीपीआई याद रखना है, ठीक है, पूछा जाता है। अच्छा बताइए, चित्र में जो फोटो रियलिज्म होता है उसका चित्रण किसने किया था, मालूम है किसी को? चित्र में फोटो रियलिज्म का चित्रण किसने किया था? तो याद रखना है, ये किया था विकास भट्टाचार्य ने। किसने किया था? विकास भट्टाचार्य ने किया था, याद रखना है। किसने? भट्टाचार्य ने, ठीक है, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, कंप्यूटर के जनक बताइए क्या होगा? हम्म, कंप्यूटर के जनक पूछ लिए गए हैं आपसे, कौन है? हम्म, 25। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं, बिल्कुल सही है, ये है अपने चार्ल्स बेबेज, ठीक है। इस क्वेश्चन का ये तो अधूरा ही छूट गया है। देखिए जो पूछा गया था ना आपसे लास्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर कला के प्रसिद्ध जो चित्रकार हैं, ये तो बताया ही नहीं आपने। बताइए कौन है चित्रकार जिसकी बात हो रही है कि अमेरिका के रहने वाले हैं, उनका नाम क्या है, मालूम है किसी को? प्रसिद्ध कंप्यूटर चित्रकार कौन है जो अमेरिका के हैं, नाम बताइए जल्दी से, सब मिलेंगी क्लास। पहले इसको बताइए कि कंप्यूटर कला के प्रसिद्ध चित्रकार कौन हैं जो अमेरिका से बिलोंग करते हैं। अरे पागलो, अभी तक आंसर नहीं दे पाए। चलिए आंसर बताते हैं। आंसर होगा आपका चार्ल्स क्यूरी। क्या नाम है? चार्ल्स क्यूरी नाम है, ठीक है, याद रखना है, ये है जो अमेरिका से बिलोंग करते हैं, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हाँ क्यूरी, ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट, अरे चलिए पूछा जा रहा है कंप्यूटर में निम्न में से कंप्यूटर कलाकार कौन है, बताइए कंप्यूटर कलाकार कौन है? 26। <laughs> चलिए आ जाइए। हाँ कंप्यूटर कलाकार पूछा गया है 26। अरे भाई साहब कलाकार पूछा है, पितामह नहीं पूछा है। पितामह पूछेगा तब बेबेज आएगा, मतलब जनक है ये, और क, यहाँ कलाकार पूछा है, ऑप्शन ए हो जाएगा मैनफ्रेड मोर हो जाएगा, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है अमेरिकी कलाकार डेविड स्मिथ, 1906 से 65 के बीच में होता है इनका टाइम, ये किस रूप में प्रसिद्ध हैं बताइए। डेविड स्मिथ की बात हो रही है, ये कैसे हैं? विमूर्त मूर्तिकार हैं, बताइए कैसे हैं ये? 27 डेविड स्मिथ की बात हुई है और आंसर की बात करेंगे ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है विमूर्त मूर्तिकार है, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं। पूछा गया है ड्रिप चित्रकला के प्रसिद्ध कलाकार कौन है, बताइए। जैक्सन पोलाक हैं, जॉन मीरो हैं, या फिर ऑस्कर कोकोश्का है, बताइए। 28 हम्म, आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन ए होगा जैक्सन पोलाक है। बहुत अच्छा आंसर दिया है। अच्छा ये बताइए भविष्यवाद का उदय कहां पर होता है? अभी पढ़ा है हमने, बताइए भविष्यवाद जो है ये कहां पर पनपता है, कहां पर उदय होता है इसका? हम्म और भविष्यवाद के प्रणेता कौन है? फटाफट से छाप के बताओ। भवि चलो बताओ सभी लोग। पहले हमने पूछा है भविष्यवाद का उदय कहाँ होता है, तो शाबाश, बहुत अच्छा बताया है इटली वालों, बिल्कुल करेक्ट दिए हो। दूसरा हमने क्वेश्चन पूछा है कि भविष्यवाद का प्रणेता अगर पूछता है तो क्या है, प्रणेता कौन होंगे? वेरी गुड अनुपम जी, बहुत सही। इसका आंसर होगा फिलिप्पो तोमासो मारिनेत्ती है, ठीक है, याद रखना है प्रणेता। अगर उसने पूछा भविष्यवाद की स्थापना किसने की थी और कब की थी, तो क्या होगा आंसर बताइए? स्थापना किसने की थी और कब की थी बताइए। कैसी भी लैंग्वेज पूछ ले, कंफ्यूज नहीं होना है, और हम हर तरह की लैंग्वेज का यूज करेंगे ताकि आप कंफ्यूज हो। बताइए भविष्यवाद की स्थापना किसने की थी और कब की थी? हाँ बिल्कुल, अरे बताओ मालिक। हाँ इसी ने की थी। देखिए जो आपके ये फिलिप्पो तोमासो मारिनेत्ती हैं, इन्होंने ही इसकी स्थापना की थी और कब की थी ये आप लोगों ने नहीं बताया है, 1909 में की थी, याद रखना है, ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा बताइए, आ, ये जो अपने मारिनेत्ती हैं, इन्होंने भविष्यवाद का एक घोषणा पत्र भी जारी किया था, समाचार पत्र था, मतलब घोषणा पत्र था, कौन से समाचार पत्र में प्रकाशित किया था ये किसी को पता है? उस समाचार पत्र का नाम क्या है बताइए? जो ये फिलिप्पो तोमासो मारिनेत्ती हैं, इन्होंने 1909 में ही भविष्यवाद का घोषणा पत्र जारी किया था, लेकिन वो कौन से समाचार पत्र के माध्यम से प्रकाशित किया था, वो पत्र का नाम क्या है बताइए? तो देखिए उस समाचार पत्र का अगर नाम पूछ लेना तो याद रखना है ले फिगारो में। क्या नाम है इसका? ले फिगारो में, ठीक है, ये है समाचार पत्र का नाम, याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे आगे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, एक स्थान से विभिन्न दिशाओं की ओर जाने वाली रेखाओं को क्या कहते हैं बताइए, क्या होगा आंसर? हाँ इसको बताइए, फिर अभी और क्वेश्चन पूछते हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले। हाँ चलिए इसका आंसर बताएंगे सभी बच्चे। चलिए शाबाश। हाँ सभी लोग बताएंगे एक स्थान से विभिन्न दिशाओं की ओर जो जाने वाली रेखाएं होती हैं उनको क्या बोलते हैं हम, बताइए। सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और जो आपकी रैपिड फायर क्लास आने वाली है ना, 17 दिसंबर से आने वाली है, ठीक है, हमने उसका शेड्यूल भी लगा दिया है। हाँ ऑप्शन ए होगा एक पूंजी रेखाएं, ठीक है। अच्छा बताइए सुरीलवाद, सुरीलवाद इसका उदय कब होता है और इसके प्रणेता कौन है बताओ। सुरीलवाद, जल्दी से वाद निपटा लें अपने फटाफट से, बताओ जल्दी से सुरीलवाद।
बताइए जल्दी से। सुरीलवाद जो है इस हम्म इसका उदय कब होता है? तो याद रखना है 1912 में सुरीलवाद का उदय होता है और इसके प्रणेता कौन है? रॉबर्ट देलाने हैं। कौन है? रॉबर्ट देलाने हैं, याद रखना है, ठीक है, अच्छे से। चलिए आगे चलते हैं। पूछा जाएगा आपसे नवलचीलावाद, बताइए इसके संस्थापक कौन है? मालूम है किसी को? लव सॉरी नवलचीलवाद, या फिर इसी को बोल देते हैं नियो प्लास्टिसिज्म। बताइए इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? तो याद रखना है ये हैं पिएटा मोंड्रिया। कौन है? पिएटा मोंड्रिया है, याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, हमें लगता है ज्यादा हो रहा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताइए नीले, नीले का पूरक अथवा विरोधी रंग का नाम बताना है, बताइए मालूम है किसी को क्या होगा? नीले का पूरक अथवा विरोधी रंग, अरे विरोधी रंग पूछा गया है आपसे। हाँ बिल्कुल, तो आंसर क्या होगा आपका? सभी बताएंगे, बिल्कुल आंसर होगा आपका क्या? शाबाश, वेरी गुड, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये है नारंगी, ठीक है। नेक्स्ट है उस तत्व का नाम बताना है जिसके अभाव में चित्र रचना संभव ही नहीं हो सकती है। रेखा, रंग, रूप, धरातल। मैम जी ये सब नहीं पढ़े हैं, यही तो पढ़ाना है आपको रैपिड फायर क्लास में। शाम को जो रात में आठ बजे चलेगी ना रैपिड फायर क्लास में ना, बिल्कुल वही क्वेश्चन पढ़ाएंगे और जहां से कंपटीशन होता है। हाँ, थर्ड का आएगा क्या आंसर? ऑप्शन डी होगा, ये है धरातल, ठीक है। आगे नेक्स्ट है चित्रण के धरातल में कितने आयाम होते हैं? दो, तीन, चार, छह। बताइए क्या होगा आंसर? कितने आयाम होते हैं चित्रण के धरातल में? तो याद रखना है ऑप्शन ए होगा, ये दो होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, किसी भी वस्तु अथवा आकृति का माप स्वतंत्र रूप में क्या कहलाता है? बताइए। हाँ सब कुछ देंगे, परेशान नहीं होना है, हर चीज आएगी। एग्जाम आने दीजिए नजदीक, सब कुछ मिल जाएगा। फिफ्थ का क्या होगा? वस्तु अथवा आकृति का माप जो है स्वतंत्र रूप में क्या कहलाता है? ऑप्शन ए ये है प्रमाण कहलाता है, ठीक है। आगे चित्र में रेखा, बताओ क्या है चित्र में रेखा? सिक्स का बताएंगे सभी लोग। हम्म चलिए हाँ आंसर की बात कर लेते हैं। बिल्कुल आकृति को रूप देती है, बिल्कुल सही है। प्रभाव, प्रवाह पैदा करती है, सही है। उभारती है, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है भारतीय चित्रकला में रंग के, रंग का जो महत्व है किसके साथ महत्व है? बताइए। प्रकाश और छाया का, रेखा का, परिप्रेक्ष्य का, मॉडलिंग का। क्या होगा आंसर सेवेंथ का? याद रखना है रंग के साथ साथ अपनी प्यारी सी रेखा रानी, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, आकृति से क्या स्पष्ट होता है? भाव, रूप, लय या फिर ये सभी होते हैं।
आकृति से क्या स्पष्ट होता है? हम्म आंसर की बात करेंगे। शाबाश, बिल्कुल आंसर है आपका ऑप्शन डी, सरकारी वाला, रूप, भाव, लय, ये सब कुछ आकृति से समझ में आते हैं। अब बताना है चित्र में जो प्राण आता है वो कहाँ से आता है, बताइए। रंग से, रेखा से, लय से या ये सभी से? हाँ, नाइन्थ पे आएंगे, शाबाश। और क्लास पसंद आया करें ना तो लाइक वाइक कर दिया करो भैया। हाँ चलिए आगे चलते हैं। आगे होगा चित्र में जो प्राण आते हैं वो कहाँ से आते हैं? ऑप्शन डी, ये सभी से आते हैं, ठीक है। रेखा से भी आते हैं, रंग से भी आते हैं, लय से भी आते हैं, ठीक है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग होगा। अगर यहाँ चौथे ऑप्शन में कुछ और दिया होता ना आकृति वाले में, अगर यहाँ चौथे में कोई और दिया होता तब हम विशेष रूप से रूप लगाते, ठीक है। ऑप्शन में अगर डी दिया है ये सभी, तो हमें चुनना पड़ेगा। आगे चलते हैं, दृश्य चित्र में परिप्रेक्ष्य से क्या स्पष्ट होता है? वस्तु की स्थिति, वस्तु की स्थिति, वस्तु का आयतन, वस्तु का रंग रूप, ये सभी। बताइए टेंथ का क्या होगा? हाँ, दसवें पे आएंगे, परिप्रेक्ष्य से स्पष्ट क्या होता है? तो याद रखना है आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, ये है वस्तु की स्थिति, ठीक है, परिप्रेक्ष्य का मतलब है। आगे चलते हैं, कला का मतलब क्या होता है बताइए, क्या है कला बताइए। हम्म आपके मन में शैतानी सूझी, यही एक तरह की कला है, ठीक है। अनुभूति से परिपूर्ण जो चित्रण कर दिया वही है। आगे चलते हैं, चित्रकला में किसका महत्व होता है? अब बताइए, जैसे ये चारों ऑप्शन अलग अलग टाइप के हैं, उपर्युक्त सभी नहीं दिया है तो हमें कोई एक चुनना होगा। अब बताइए किसका महत्व होता है? प्रकृति, रंग, रेखा, परिप्रेक्ष्य। हाँ, महत्व पूछ लिया गया है, बिना रेखा के कुछ नहीं, ठीक है, हमें रेखा रानी को लेके चलना है साथ में। आगे, किस किस रंग के मिलने से ग्रे रंग बनता है बताओ, बता दो, टफ वाला क्वेश्चन आ गया। हम्म बिल्कुल बताइए जल्दी से। थर्टीन हमने आपको बताया था ना, हम्म हमने आपको बताया था, एक लड़का है, अरे भाई लाइट चली गई, चलिए एक सेकेंड। हम्म हमने आपको ट्रिक बताई थी, एक लड़का है एक लड़की है, लड़, लड़के लड़की ने लड़के को रिजेक्ट कर दिया, तो लड़का क्या कहता है, काश की ये गिर जाए, का का से काला, सा से सफेद और ग्रे से गिर से ग्रे, ठीक है, याद रखना है, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, पूछा गया है दो बिंदुओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? क्षय वृद्धि, रेखा, रूप, पोत।
हाँ, सात घंटे वाली क्लास में भी बताया है हमने। चलिए फोर्टीन का क्या होगा आंसर? तो दो बिंदुओं के बीच में खींच दो, क्या बनी? रेखा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, आकांक्षा का भाव प्रकट होता है क्षैतिज रेखा से, कर्णवत रेखा से, लंबवत रेखा से, कठोर रेखा से। बताएंगे सभी बच्चे फिफ्टीन का क्या होगा? आकांक्षा का भाव पूछ लिया गया है इसमें, बताइए। हाँ, सभी लोग बताएंगे। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। शाबाश, बिल्कुल सही दिए हैं आंसर। आंसर की बात करेंगे, बिल्कुल सही है। आंसर है आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी ये है लंबवत रेखा से। ठीक है, नेक्स्ट है प्रवाही रेखाएं क्या दिखाती हैं? शांति, गति, स्थिरता, इनमें से कोई नहीं। बताइए। हाँ, हमें पता होता है ना कि आप लोगों को कैसे याद होगा, खुराफाती दिमाग है आप लोगों का। हाँ बताइए सिक्सटीन का क्या होगा? प्रवाही रेखाएं क्या दिखाती हैं? तो प्रवाह में चल रही हैं, मतलब गति, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है एक पुंजीय रेखा क्या दिखाती है? बताइए एक पुंजीय रेखाएं क्या दिखाती हैं? क्या होगा सेवनटीन? <clears throat> हाँ, तो ये एक तरह का प्रसार दिखाती हैं, याद रखना है। ठीक है, देखो ये फैल रही है ना, प्रसार। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है स्वतंत्र रेखांकन पद्धति जो है वो किस कलाकार की शैली का प्रतिनिधित्व करती है? टर्नर, कैंडिंस्की, सेजा, राजा रवि वर्मा। स्वतंत्र रेखांकन पद्धति पूछ ली है इसमें, बताइए एटीन का क्या होगा? बिल्कुल, वेरी गुड, <clears throat> बहुत सही। रीना कुमारी ने आंसर दिया है, बहुत सही, सबसे पहले और सबसे न्यू स्टूडेंट है। ऑप्शन बी होगा कैंडिंस्की। नेक्स्ट है कर्णवत रेखा क्या दिखाती है? अब बताओ, नाटकीयता, शिथिलता, बेचैनी, शांति। कर्णवत रेखाएं क्या दर्शाती हैं ये पूछा गया है आपसे, तो बताओ, कोई आपके कान खींच दे, क्या होगी? बेचैनी हो जाएगी ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। तो दो बिंदुओं के मध्य की जो रेखीय प्रभाव होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ये पूछा गया है। क्षैतिज रेखा, समांतर रेखा, संधि रेखा, अनुभूत रेखा। ट्वेंटी क्या होगा आंसर? दो बिंदुओं के मध्य के रेखीय प्रवाह को क्या कहते हैं? हम्म, शाबाश, वेरी गुड। आंसर की बात करेंगे, आंसर है आपका option B, sorry option D हो जाएगा, ये है अनुभूत रेखा बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ाओ अपनी, धीमे नहीं चलना है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कोणीय तथा तिर्यक रेखाएं क्या प्रकट करती हैं? आसुरक्षा, पूजा, उत्तेजना, नाटकीयता। <clears throat> बताइए कोणीय तथा तिर्यक रेखा, बताओ।
बिल्कुल ऑप्शन ए ये है असुरक्षा। आगे, क्षैतिज रेखाएं किस प्रकार का भाव उत्पन्न करती हैं? बताइए। व्याकुलता का, शांत, गतिमय, शोक। सारे क्वेश्चंस मिले जा रहे हैं कि कौन सी रेखाएं क्या प्रकट करती हैं, ठीक है, यहीं से समझ में आ जाएगा सब। बताइए क्षैतिज रेखाएं जो हैं वो कौन सा भाव दिखाती हैं? क्षैतिज मतलब बिल्कुल से सीधे चली जा रही हैं, बिल्कुल शांति से, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। आगे, दर्शक को घन में कितने तल दिखाई देते हैं? बताइए। छह, तीन, चार, दो। घन में पूछा गया है तल कितने दिखाई देंगे? ट्वेंटी थ्री, हम्म बिल्कुल। आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन बी होगा, ये तीन दिखाई देते हैं, ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, रूप का वर्गीकरण कितने भागों में होता है? बताइए। रूप का जो वर्गीकरण है वो कितने भागों में होता है? सभी बताएंगे और एकदम स्पीड में, जितने बच्चे उपस्थित हुआ करें सभी लोग बताया करिए आप लोग, ठीक है। हाँ, उपस्थित रहते हैं जाने कितने और बताते हैं बस दो ही चार लोग। चलिए बताएंगे सभी लोग, ट्वेंटी फोर का क्या होगा आंसर? हाँ बिल्कुल, चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। बिल्कुल आंसर दिया है आप लोगों ने, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये दो होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, हाँ बिल्कुल सही दिया है, सम्मित और परिमित और अपरिमित, ठीक है। आगे चलते हैं, पूछा गया है रूप का सर्वप्रथम परिचय होता है किसमें? आत्मा को, हृदय को, आंखों को, निम्न में से कोई नहीं। रूप का सर्वप्रथम जो परिचय होता है वो किसको होता है? ट्वेंटी फाइव, हाँ, कोई सुंदर सी कन्या आपके सामने से गुजर जाए तो सबसे पहले नजरें ही जाएंगी उसके ऊपर, ऑप्शन सी, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, घनाकृतियों के अंतर्गत क्या नहीं आता है? ईंट, अमरूद, पुस्तक, डिम्बा। बताइए। घन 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 पूछा है तो बताइए। ट्वेंटी सिक्स समझ में ही आ रहा है, गोल गोल होता है अमरूद, ठीक है। घन पूछा है तो इस तरह की आकृति जो होगी वो बाकी है। आगे चलते हैं, पदार्थ की जो मुख्य रंगतें हैं वो क्या हैं? पीली है, नीली है, लाल है, ये सभी हैं। ट्वेंटी सेवन, हम्म बताएंगे सभी। पदार्थ की जो मुख्य रंगतें हैं वो कौन सी हैं? शाबाश, बिल्कुल ये सभी हैं, ठीक है, ये सब हो जाती हैं मुख्य रंगतें। आगे, वर्ण का गुण क्या है? रंगत है, मान है, सघनता है, ये सभी है। बताइए क्या है? हम्म चलिए बताइए। ट्वेंटी एट, आज तो यहाँ बहुत भयंकर तरीके से पानी बरस रहा है, आप लोगों के भी यहाँ बरस रहा है कि केवल इंद्रदेव हमारे ही यहाँ प्रसन्न मुद्रा में है? हम्म वर्ण के गुण ये सभी हैं, ठीक है, रंगत, मान, सघनता ये सभी हैं, ठीक है। आगे, सूर्य के प्रकाश के रंगों का सही क्रम बताइए।
लीजिए, हाँ बताइए, सूर्य के प्रकाश के रंगों का सही क्रम पूछ लिया है आपसे। अच्छा, मेरठ में नहीं बरस रहा। हम्म, ट्वेंटी नाइन। इसकी ट्रिक होती है बैनियाह पीनाला, बैनियाह पी ना ला। आपको जिस ट्रिक से याद हो आप उससे देख सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो क्रम होगा ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आज का, बताइए आंख में तंतु रंग का अनुभव करते हैं उसका नाम क्या है? बताइए, तंतु रंग का जो अनुभव करते हैं उसका नाम क्या है? बताइए। हम्म, बिल्कुल थर्टी पे आएंगे, सभी लोग देंगे आंसर थर्टी का। हाँ, ऑप्शन सी हो जाएगा, रोड्स व कोन्स। ठीक है, देखिए दो टाइप की होती हैं आंखों में, एक रॉड्स होती हैं और दूसरी कोन्स होती हैं। जो हम कलर देखते हैं, जैसे आपने पीली पीली शर्ट पहनी है, ठीक है, पीली पीली शर्ट पहनी है, अगर हम इस कलर को पहचान पा रहे हैं, पीला रंग है, तो ये हमारी कोन्स के कारण होता है। और रॉड्स होती हैं हमारी, मतलब बिल्कुल से चिपकी होती हैं, आंखें बिल्कुल चिपकी सी होती हैं। आपने देखा होगा कि अंधेरे से अगर आप लोग, मतलब उजेले से आप लोग अगर अचानक से अंधेरे में जाते हैं तो हमारी आंखें इतनी जल्दी सिकुड़ नहीं पाती हैं, मतलब बड़ी रहती हैं। जब बाहर रहते हैं तो हमारी आंखें बड़ी सी रहती हैं, अगर अचानक से हम अंधेरे में आते हैं तो हमारी आंखें इतनी जल्दी छोटी नहीं हो पाती हैं। यही कारण होता है रॉड्स का। ठीक है, इसमें प्रोटीन पाया जाता है, रोडोप्सिन, ऐसे करके इसमें होता है। ठीक है, इस तरह से। तो यहां से आज हम होती है, सभी बताएंगे थर्टी वन, प्रकाश की मात्रा सबसे अधिक कौन से रंग में होती है? एंड आंसर आ रहा है आप लोगों का ऑप्शन ए होगा, पीले में होती है। ठीक है, नेक्स्ट पे, श्याम व श्वेत वर्णों से चित्रण करने को क्या कहा जाता है? बहुवर्णीय कहते हैं, वर्ण शून्यता, एक वर्णीय। बताएंगे थर्टी टू का। हाँ चलिए, पूछा गया है श्याम व श्वेत वर्णों से चित्रण करने को हम क्या बोलते हैं? तो याद रखना है ऑप्शन बी होगा, ये वर्ण शून्यता हम बोलते हैं इसको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। पूछा गया है किस वर्ण की कंपन गति सबसे अधिक होती है? पीला, नीला, बैगनी, लाल। बताइए कंपन गति सबसे अधिक किसकी होती है? हम्म, तो आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है बैगनी। ठीक है, आगे चलते हैं। पूछा गया है इनमें से शीत वर्ण कौन सा है? नारंगी है, लाल है, काला है, हरा है, कौन सा है? थर्टी फोर शीत वर्ण पूछा गया है आपसे।
वेरी गुड, आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है हरा कलर। ठीक है, नेक्स्ट, वर्ण चक्र में स्थित आमने सामने के जो वर्ण कहलाते हैं वो क्या होते हैं? समीपस्थ वर्ण होते हैं, विरोधी होते हैं, एकांकी होते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन से होते हैं आमने सामने के वर्ण? तो बिल्कुल सिंपल सा है, ऑप्शन बी होगा, ये विरोधी वर्ण कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। बताइए ओस्टवाल्ड जो आदर्श वृत्त लाते हैं उसमें से कितनी रंगतें हैं? बताइए क्या होगा? अठा, हाँ इसको पूरक भी बोलते हैं आमने सामने, ठीक है, याद रखना है। हाँ इसको बताइए अठारह, बाईस, चौबीस, बत्तीस, क्या होगा थर्टी सिक्स का? रंगतें पूछी गई हैं आपसे। एंड आंसर आप लोगों का आ रहा है, बहुत अच्छा आंसर आ रहा है, ऑप्शन सी हो जाएगा ट्वेंटी फोर। ठीक है, नेक्स्ट है, वर्ण की प्रकाशित अवस्था को क्या कहते हैं? टिंट, शेड, मीडियम शेड। बताइए वर्ण की जो प्रकाशित अवस्था होती है उसको हम किस नाम से देते हैं? हाँ बिल्कुल है, आंसर है आपका ऑप्शन ए, इसको हम टिंट बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, किस वैज्ञानिक ने वर्ण की उत्पत्ति प्रकाश में बताई है? बताइए। हम्म, सभी बताएंगे? चलिए बिल्कुल आंसर है आपका थर्टी एट का क्या होगा? बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है न्यूटन आइक आइजन, ठीक है, आइजैक, उल्टा लिखा है, आइजैक न्यूटन होता है। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, पीला और नीला वर्ण मिलाने से कौन सा रंग बनता है? बताइए। हम्म, बताइए क्या होगा थर्टी नाइन का? चलिए आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन डी होगा, ये है हरा। ठीक है, याद रखना है, पा से पीला, ना से नीला, हा से हरा। नेक्स्ट, गर्म रंग कौन सा है ये पूछा गया है आपसे। नारंगी, लाल, पीला, ये सभी। गर्म रंग पूछा गया है आपसे। बिल्कुल आंसर की बात करेंगे, ये सभी हैं, लाल, नारंगी, पीला। नेक्स्ट पूछा गया है सर्वप्रथम दृष्टि को जो आकर्षित कर लेता है वो कौन सा रंग है? फोर्टी वन, बताइए। धूमिल वर्ण कहते हैं, शीतल वर्ण कहते हैं, अग्रगामी वर्ण कहते हैं या पृष्ठ पृष्ठगामी होते हैं? बताइए। फोर्टी वन एंड आंसर की बात करेंगे, आकर्षित करने वाले पूछे गए हैं और आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ये है अग्रगामी। ठीक है, नेक्स्ट पूछा गया है तान के मुख्य भेद कौन से हैं? प्रकाश, मध्य प्रकाश, छाया, ये सभी। फोर्टी टू, बताइए तान के मुख्य भेद कौन से हैं? बिल्कुल शाबाश, बहुत अच्छे आंसर दे रहे हैं, ऑप्शन डी होगा, ये है ये सभी। ठीक है, शाबाश। नेक्स्ट है रंगत के हल्केपन व गहरेपन को क्या कहते हैं? बताइए।
चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन बी, इसको हम तान बोलते हैं, ठीक है। अच्छा जल्दी से सभी लोग बताएंगे कमेंट करके कि ऑफसेट कलर प्रिंटिंग के चार कलर कौन-कौन से होते हैं, बताइए जल्दी से, सभी लोग बताएंगे, क्रम से बताएंगे सभी लोग, जिस तरह से उनका क्रम होता है। ऑफसेट कलर प्रिंटिंग के चार कलर बताने हैं आपको, बताइए जल्दी से। शाबाश, वेरी गुड कोमल ठाकुर, बहुत अच्छा बताया है, बताइए जल्दी से। हाँ सभी बताएंगे फटाफट से। शाबाश, C M Y K, C M Y K बिल्कुल सही बताया है। सी से होगा आपका सियान, एम से होगा मेजेंडा, वाई से होगा येलो, और फिर लास्ट में जो काले के से काला या ब्लैक बोल दीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है पोत से आप क्या अनुभव करते हैं, बताइए। हाँ शाबाश, 44 को बताना है आपको, पूछा गया है। इनका क्रम याद रखिएगा, सियान होता है, फिर उसके बाद मेजेंटा होता है, फिर उसके बाद येलो और उसके बाद ब्लैक, ठीक है। ये क्रम पूछ लिया जाता है। हाँ चलिए इसको बताइए 44 का। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा ये, ठीक है, स्पर्श ज्ञान। अच्छा बताइए कि जो अपना भारतीय झंडा है उसमें जो चक्र बना हुआ है उसका कलर क्या है, बताइए जल्दी से। जो हमारा भारतीय झंडा है तिरंगा, उसमें जो चक्र बना हुआ है वो किस कलर का है, जौन सा आपके कला में यूज हुआ है शब्द वो बताना है आपको। और इस ये जो प्रतीक है वो किसका प्रतीक है ये भी बता देना साथ में। चक्र किसका प्रतीक है? हाँ शाबाश, very good Sumit Raj, navy blue, ठीक है। हाँ गुंजन बहुत अच्छा आंसर दिया है। किस कलर का है ये चक्र? नेवी ब्लू है, याद रखना है। और ये किसको दिखाता है? निरंतरता, गति को दिखाता है, याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है प्रत्येक वस्तु में अंतर या उसकी पहचान किसके माध्यम से होती है? तान, पोत, अंतराल, प्रमाण। वेरी गुड, इस पे आइए 45। हाँ चलिए बताएंगे सभी लोग। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर आ रहा है आप लोगों का, धीमे नहीं चलना है बिल्कुल भी। अंतर या उसकी पहचान किसके माध्यम से करते हैं हम? तो याद रखना है ऑप्शन बी हो जाएगा, ये पोत के माध्यम से करते हैं। आगे नेक्स्ट है पोत का मतलब क्या होता है, बताइए। धरातल की बना, बनावट है या फिर चौड़ाई लंबाई है या गहराई है, क्या है इसका? हम्म बताइए। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं, बिल्कुल सही दिया है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है धरातल की बनावट, ठीक है। चलिए अच्छा अब हमें ये बताइए कि जो नारंगी रंग बनता है वो किस किस को मिलाने से बनता है, बताएंगे सभी लोग किन रंगों को मिलाने से हम नारंगी रंग बनाते हैं, बताओ। हाँ।
बताएंगे सभी लोग, नारंगी रंग हम किस किस से मिलाते हैं? शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही दिया है आंसर। याद रखना है, पा से पीला हो जाएगा, ला से लाल हो जाएगा, ना से नारंगी, पालना, ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, धरातल की बनावट या गुण क्या कहलाता है? रंग, संतुलन, पोत, सामंजस्य। बताएंगे सभी बच्चे क्या होगा? हाँ, 47 आंसर होगा, गुण पूछा गया है, बनावट या गुण क्या कहलाता है, इसे हम क्या बोलते हैं? 47, वेरी गुड, बहुत सही, ऑप्शन सी होगा, ठीक है, इसको हम पोत बोलते हैं। अच्छा बताइए, पोत के कितने भेद माने गए हैं, किसी को मालूम है पोत के कितने भेद माने गए हैं? पता है किसी को? <clears throat> देखिए, इसके तीन प्रकार माने गए हैं, तीन भेद माने गए हैं। कौन कौन से? पहला है जो गिवन दिया होता है, मतलब प्राप्त होता है, दूसरा है कृत्रिम, और तीसरा होता है सृजित, मतलब क्रिएटिव, ठीक है, ऐसे दे सकता है कि इनमें से कौन सा नहीं है। नेक्स्ट है, पोत मुख्य रूप से कितने प्रकार के माने गए हैं, वही क्वेश्चन आ गया है लास्ट अभी जैसा पूछा है। 48 का क्या होगा बताइए, कितने प्रकार के माने गए हैं पोत? हाँ बिल्कुल, ऑप्शन बी हो जाएगा तीन। नेक्स्ट, अंतराल को भूमि बंधन किस ग्रंथ में कहा गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताना है। 49 का क्या होगा आंसर बताइए। शाबाश, बिल्कुल सही। बताइए 49 का क्या होगा? हाँ, आंसर की बात करेंगे, आंसर आपका ऑप्शन डी होगा, ये है आपका संग्रांगण सूत्रधार में, ठीक है, याद रखना है भूमि बंधन। नेक्स्ट है, अंतराल को किस नाम से प्राचीन ग्रंथों में जाना जाता था? बताइए 50 का क्या होगा आंसर? हाँ, सभी लोग बताएंगे क्या होगा। हम्म, चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। बिल्कुल आप लोग बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। प्राचीन ग्रंथों में अंतराल को किस नाम से जाना जाता था ये पूछा गया है, तो याद रखना है ये स्थान भी बोलते थे, भूमि बंधन, ये सभी इनके अंतर्गत आ जाती थी, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे, अंतराल को स्थान निरूपण, सॉरी, अंतराल को स्थान निरूपण कहा गया है किसमें? अभी ये जो हमने पढ़े हैं ना, भूमि बंधन हमने देख लिया, किसमें कहा गया है? सम्रांगण सूत्रधार में। ऐसे ही इसमें पूछा गया है स्थान निरूपण किसको, मतलब किसमें कहा गया है, बताइए। बिल्कुल ऑप्शन सी होगा, अभिलाषितार्थ चिंतामणि में इसको कहा गया है, याद रखना है, ठीक है। आगे पूछा गया है विष्णु धर्मोत्तर पुराण में अंतराल को क्या कह, कहा गया है? स्थान, क्षेत्र, स्थान निरूपण, धरातल। बताइए क्या होगा 52?
हाँ बताएंगे सभी लोग, बिल्कुल। आंसर की बात करेंगे, 52 का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है आप लोगों का, ऑप्शन ए होगा, इसको हमने स्थान नाम दिया है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है, अंतराल में समविभाजन का मतलब क्या होता है? चारों ओर से तल का समान भार, तीनों ओर से तल का असमान भार, दोनों ओर से तल का असमान भार, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा 53 का, बताइए। हाँ बिल्कुल आंसर बताएंगे। हाँ चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर की बात करेंगे तो आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, चारों ओर से तल का जो समान भार होता है उसी को हम सम-, समविभाजन का नाम दे सकते हैं, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है, स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम के लिए, बताइए किसने दिया है स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत का प्रतिपादन? बिल्कुल ऑप्शन बी होगा, ये यूक्लिड ने दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं, स्वर्णिम विभाजन नियम जो है ये किस पर आधारित है, बताइए ये क्या है? प्रभाविता का है, संतुलन का है, एकता का है, अनुपात का है? 55। हम्म, बताएंगे सभी 55 पे। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ये अनुपात पर आधारित है, याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, तो असम विभाजन में कलाकार की स्थिति क्या हो जाती है? स्वतंत्र होती है, शास्त्रीय नियमों से बंधा हुआ होता है, योगी की भांति होता है, इनमें से कोई नहीं होता है। क्या होता है आंसर? असम लिखा है, ये समविभाजन है, हाँ याद रखना है, ऑप्शन ए होगा, ये है स्वतंत्र होती है, ठीक है। नेक्स्ट, लंबाई व चौड़ाई में फैले अंतराल को क्या कहते हैं? त्रिआयामी, द्विआयामी, दृष्टिगत भार, आयतन। 57 बताइए, लंबाई चौड़ाई की बात हो रही है, आंसर क्या होगा? बहुत सही, वेरी गुड, शाबाश, ऑप्शन बी होगा, ये है द्विआयामी। नेक्स्ट है, ब-, अ, बैगनी नारंगी मिलाने से कौन सा रंग बनता है? बताइए जल्दी से फटाफट से। हम्म, चलिए क्या होगा सभी बताएंगे। बा से हो गया बैगनी, ना से हो गया नारंगी, रस से हो गया रसेट, ऑप्शन डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पूर्ण अंधकार में हरी पत्ती पर लाल प्रकाश डाल दें तो वह कौन सा दिखाई देगा? लाल, काला, हरा, पीला। बताइए, आप नया नया सूट खरीद के लाई और ग्रीन कलर का सूट है, आप कहीं रेड कलर की लाइट से गुजर गई तो आपका सूट किस कलर का दिखाई देगा, बताइए क्या होगा? 59। तो याद रखना है, आप बिल्कुल से काली माता देखने लगेंगी, बिल्कुल ब्लैक, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, पीले तथा नीले रंग के बिंदुओं को जब हम पास-पास रख देते हैं तो दूर से देखने पर क्या दिखाई देता है, बताइए। हम्म, सभी बताएंगे 60।
अभी हमने जस्ट बताया है, पीला नीला मिलके क्या बनाता है? हरा, पनाह, ठीक है, अभी पढ़ा है। नेक्स्ट है, ऑलिव रंगत किस रंगों से मिलकर बनी होती है? बताइए। ऑलिव रंगत पूछा गया है आपसे, बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस। ऑलिव की बात हो रही है तो ऑप्शन सी होगा, ये है हरा और बैंगनी मिलकर, ठीक है। चलिए आ जाइए जल्दी से फटाफट से, क्लास रुक गई है। अच्छा रुक गई है क्लास, चलिए आगे। नेक्स्ट है, दोपहर में इंद्रधनुष कौन सी दिशा में दिखाई देगा? बताइए। 62, बिल्कुल आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, दोपहर में दिखाई ही नहीं देगा, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है, पीले प्रकाश में जो बैगनी सॉरी बैगनी का रंग होता है वो क्या होता है? पीले प्रकाश में बैगनी सॉरी बैगन का रंग पूछा गया है, ठीक है, बताइए क्या होगा? काला होगा, नीला होगा, लाल होगा, पीला होगा? हम्म सभी बताएंगे। ऑप्शन ए हो जाएगा, ये काला देखेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, हरा रंग क्या होता है? गर्म होता है, न गर्म होता है न शीतल, शीतल होता है, अत्यधिक शीतल होता है। अभी जस्ट पढ़ के आए हैं ऊपर से, क्या होगा बताइए? तो हरा रंग क्या होता है? शीतल होता है, अभी पढ़ा है, पहला ही क्वेश्चन था शायद। आगे चलते हैं, काले और सफेद से बने जो चित्र होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? सफेद और काले रंग से बने हुए चित्र को क्या बोलते हैं? बताएंगे सभी बच्चे एकदम स्पीड में। हाँ, तो आंसर क्या होगा? बिल्कुल बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं, शाबाश। हाँ, इसको हम कहते हैं एक क्रोमेटिक, ठीक है, याद रखना है, ऑप्शन डी हो जाएगा आंसर। आगे, कौन सी कला है जो रूपप्रद नहीं है? चित्रकला, वास्तुकला, संगीत कला, मूर्ति कला। क्या होगा आंसर? हम्म, सभी बताएंगे। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है संगीत कला, ठीक है। क्लास नहीं चल रही है क्या भाई? बताइए थोड़ा सा। पूछा गया है पास पास रेखाएं खींचकर छाया प्रकाश के प्रभाव को दर्शाना क्या कहलाता है? बताइए। अभी उस दिन हमने जो सात घंटे की मैराथन कराई है ना, उसमें ये सब चीजें हमने बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ाई है, चित्र बना बना के अपने हाथों से। नहीं पढ़ी है तो जाकर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और हाँ, कल कल की बात सुन लीजिए, कल आपकी कोई भी क्लास नहीं होगी, केवल एक क्लास होगी, महामैराथन होगी, सुबह आठ बजे होगी। तो सभी लोगों को सुबह आठ बजे से जुड़ना है, ठीक है, सभी को सुबह आठ बजे से जुड़ना है। और ये क्लास ये क्लास भी लगभग चार से पांच घंटे चलने वाली है, तो सभी को सुबह आठ बजे कल जुड़ना है उस मैराथन में। हमने अभी जाके शेड्यूल लगा दिया है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। चलिए इस पे बढ़ेंगे तो आंसर की बात करेंगे। आंसर है आपका ऑप्शन डी, कहते हैं हैचिंग।
पूछा गया है जनसाधारण से संबंधित चित्रों को क्या कहते हैं? स्याह कलम, फिटका चित्र, जैनर चित्र, व्यक्ति चित्र। 68 बताइए क्या होगा आंसर? जनसाधारण से संबंधित जो चित्र होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? तो याद रखना है ऑप्शन सी, इसको हम जैनर चित्र बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है चेरास्क्यूरो को प्रारंभ किसने किया था? बताइए। Michelangelo, Leonardo Vinci, Titian, Raphael. बताइए क्या होगा? शाबाश। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, जिसको प्रॉब्लम हुआ करे बाद में देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। हाँ, ऑप्शन बी होगा, यह है लियोनार्डो विंची। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। पूछा गया है रंग की एक परत सूख जाने पर पारदर्शक रंग की दूसरी परत लगाना जिससे नीचे की परत दिखाई देती रहे, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? बताइए। ग्रीसाइल, वार्निशिंग, पेंटिंग, ग्लेजिंग। 70। हम्म, बताएंगे सभी? बिल्कुल, ऑप्शन डी ये है ग्लेजिंग। नेक्स्ट है कौन सा तत्व है जो सडंग नहीं है? भाव, संतुलन, लावण्य योजना, प्रमाण। बताइए सभी बच्चे, सभी लोग बताएंगे आप लोग। हम्म, कौन सा सडंग नहीं है ये पूछा गया है आपसे, तो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। धीमा हो गया क्या आप लोगों का? हाँ, ऑप्शन बी होगा, ये है संतुलन। ठीक है, चलिए अच्छा जल्दी से छह के छह सडंग लिख दो, सभी लोग छह के छह सडंग लिखेंगे फटाफट से, पूरे छह सडंग आपको लिख के बताने हैं, जल्दी से लिखो, एक मिनट का टाइम है। बताइए, पूरे छह सडंग लिख के बताएंगे सभी लोग। हम्म, सभी बताएंगे। नेट इशू हो रहा है मैम। पूरे के पूरे छह सडंग लिख के बताने हैं आपको। सुनाई दे रही है ना आवाज? शाबाश कोमल ठाकुर, अनुपम यादव, बहुत सही। रेखा रानी, वेरी गुड, बहुत अच्छा। रूपभेद, प्रमाण, प्रमाण, भाव, लावण्य, योजना, सादृश्य, वर्ण का भंग, बहुत सही, बहुत सही, वेरी गुड, बहुत अच्छा बताया है, शाबाश। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछा गया है इम्पेस्टो का आरंभ किसने किया था? अच्छा बताओ जल्दी से, यहीं पे पूछ लेते हैं, पहले पहले इसी से संबंधित पूछ लेते हैं। अच्छा बताओ जो सडंग है, ये जो सडंग है इसका मतलब ऐसा कौन सा प्राचीन ग्रंथ है, उस ग्रंथ का नाम बताना है जिसमें भारतीय कला के ये जो छह अंग हैं सडंग, इसका उल्लेख मिलता है। बताओ जल्दी से, उस ग्रंथ का नाम बताना है, उस ग्रंथ का नाम क्या है और उस ग्रंथ को लिखने वाले कौन है ये भी बताना है। ठीक है, उस ग्रंथ को लिखने वाले कौन है ये भी बताना है आपको।
विशुद्ध क्या लिखे हैं भाई? हाँ, जय मंगला में मिलता है, वेरी गुड। किसमें मिलता है? जय मंगला में मिलता है, याद रखना है। और जय मंगला को लिखने वाले कौन हैं बताइए? जय मंगला में जो इसकी टीका की है वो किसने की है बताइए? हाँ, वेरी गुड, यशोधर पंडित ने की है, ठीक है, याद रखना है, वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, ठीक है, चलिए वेरी गुड, आता है सभी को। बताना है इम्पेस्टो का जो आरंभ किया है वो किसने किया है? तो आंसर पहले ही दे चुके हैं आप लोग, एक बार फिर से दीजिए। इम्पेस्टो का आरंभ कहाँ से होता है, मतलब किसने किया था? बिल्कुल आंसर आ गया है आपका option C, John Brett Boy ने, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, रंग को कपड़े या कागज से रब करने वाली जो टेक्निक होती है वो क्या कहलाती है बताइए? हम्म, बताएंगे सभी? चलो आंसर की बात कर लेते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा, ये है फ्रॉटेज, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, कामसूत्र की भी इन्हीं ने की है। कामसूत्र के टीकाकार पूछेगा तो यशोधर पंडित है, ठीक है, और कामसूत्र को लिखने वाले हैं वो, ठीक है, नाम याद रखना वात्स्यायन। हाँ, इसको बताइए, छोटे छोटे बिंदुओं को पास पास रखकर छापा, छाया प्रकाश का प्रभाव दर्शाना क्या कहलाता है बताइए? स्कमलिंग कहलाता है, एयरब्रशिंग कहलाता है, स्टिपलिंग कहलाता है, स्टेपलिंग कहलाता है, बताइए। 74, हाँ ऑप्शन सी होगा, ये है स्टिपलिंग, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है ब्रोकन कलर का प्रयोग अपने प्रकृति चित्रों प्रकृति चित्रों के लिए किस पाश्चात्य कलाकार ने सबसे पहले किया है? म्यूरिल्लो, कॉन्स्टेबल, रैफल, टर्नर। हम्म, चलिए आ जाओ जल्दी से, कर लो आंसर, फटाफट से करेंगे सभी लोग। किसने किया है ब्रोकन कलर का प्रयोग? याद रखना है, ऑप्शन बी होगा, ये है कांस्टेबल, ठीक है। आगे पूछा गया है अंतराल का मतलब क्या होता है बताइए। एक बार जल्दी से फटाफट से सभी लोग दिल उड़ाएंगे, हमारे पास भेजेंगे अपना अपना दिल जल्दी से। 76 में सभी लोग जल्दी से उड़ा दीजिए फटाफट से। अंतराल बताइए जल्दी से इसका आंसर, फिर हम क्वेश्चन पूछे बढ़िया मजेदार वाले। ऑप्शन ए होगा कलाकार का कार्यक्षेत्र होता है, ठीक है। अच्छा बताइए अंतराल के ही बारे में बताइए कि क्या पूछेंगे।
चलिए आगे पूछेंगे, ठीक है, आगे पूछेंगे, दिमाग में नहीं आ रहा। आगे चलते हैं, रंगों के सही क्रम का चयन करना है, बताइए। अपडेट करेंगे उनमें दिखने लगेगा, ठीक है। इसको बताइए 77 का क्या होगा। रंगों का सही क्रम पूछा गया है तो बिल्कुल सिंपल है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, फिर उसके बाद चतुष्क आते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, पूछा गया है फल फूल पत्तियों आदि का यथावत चित्रण क्या कहलाता है? यांत्रिक अंकन, यथार्थ अंकन, प्राकृतिक अंकन या फिर वास्तु चित्रण। 78 हम्म सभी बताएंगे। चलिए आंसर की बात करते हैं, ऑप्शन सी, ये है प्राकृतिक अंकन। नेक्स्ट, सफेद काला या किसी रंग के मान को क्या बोलेंगे? मान, रंगत, क्रोमा, आभा रंग। सफेद काला या किसी रंग के मान, मान, मान को क्या कहते हैं, बताइए। हम्म आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये आभा रंग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पूछा गया है शीत वर्ण कौन सा है? 80। कितने बार पूछा गया है ये क्वेश्चन, घुमा घुमा के बस वही ऑप्शन बी हरे को बोलते हैं, ठीक है, अभी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार का होता है? 2, 4, 8, 3। बताइए 81 परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार का होता है, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन, बताइए। हम्म चलिए तो 81 का क्या है? ऑप्शन ए 2 होता है, ठीक है। आगे तीव्र प्रकाश को हम क्या बोलते हैं? शेड, टिंट, मध्यम प्रकाश, हाईलाइट। 82 बताइए जल्दी से, तीव्र प्रकाश को हम बोलेंगे क्या? हम्म याद रखना है ऑप्शन डी होगा, हाईलाइट बोलते हैं, ठीक है। आगे बताइए वर्जिन स्पेस क्या है? लाल धब्बा है, आकाश है, रंगीन भूमि है, खाली अंतराल है। 83 हम्म आंसर है आपका ऑप्शन डी, खाली अंतराल को हम वर्जिन स्पेस बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत लंबा है ये, हाँ आप बताइए निम्न में से कौन सा कथन सही है? बताइए। रेखांकन मूर्ति बनाने से अधिक महत्वपूर्ण है, रेखांकन चित्रकला का व्याकरण है, सिर्फ चित्रकला महत्वपूर्ण है। मैम क्या बुलाकर लाएंगी उनको अब, मतलब बताइए इसका क्या होगा 84। चलिए आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन बी होगा, ये है रेखांकन चित्रकला का व्याकरण है, ठीक है। चलिए अच्छा एक क्वेश्चन बताइए जल्दी से, शुक्राचार्य ने पुरुषाकृतियों को कितने प्रकार से बांटा है, मालूम है किसी को? शुक्रा जो शुक्राचार्य हैं इन्होंने पुरुषाकृतियों को कितने प्रकार से बांटा है, बताइए जल्दी से, मालूम है किसी को?
हम्म बताइए क्या होगा। <laughs> चलिए, हमने पूछा है शुक्राचार्य ने पुरुषाकृतियों को कितने प्रकार का माना है? वेरी गुड, पांच। एक सेकेंड, हाँ पांच। कौन कौन से हैं जल्दी से नाम छाप दो फटाफट से, पांचों के नाम लिखो जल्दी से, चौथा एंड पांचवा, बताइए जल्दी से पांचों के नाम सभी बताएंगे। पांच जो बाटे हैं कौन कौन से नाम हैं? हम्म देखिए पांच प्रकार से जो जो है ना याद रखना है। पहला है नर, दूसरा है क्रूर, नर क्रूर, फिर तीसरा है असुर, और और क्या है, और हाँ एक ये है वामन है, और फिर है कुमार। ठीक है, तो इस तरह से पांच भागों में बांटा है, पांच प्रकार के बताए हैं इन्होंने। कौन कौन से? नर, क्रूर, असुर, वामन, कुमार। ठीक है, याद रखना है। अच्छा ये बताइए कि जो आदर्श मनुष्य आदर्श मनुष्याकृति होती है उसके लिए भारत में कौन सा ताल दिखाया जाता है? बताइए कौन सा ताल प्रसिद्ध है आदर्श मनुष्याकृति के लिए? पता है किसी को? बताइए जल्दी से। आदर्श मनुष्याकृति को, वेरी गुड ओम जी, बहुत सही, नवताल। ठीक है, याद रखना है। चलिए अच्छा बताइए एक ताल किस, कितने अंगुल के बराबर होता है? मालूम है किसी को एक ताल कितने अंगुल के बराबर होता है? बताइए। चलिए आगे चलते हैं। तब तक पूछा गया है कश्मीर के प्रसिद्ध सौंदर्य शास्त्री क्षेमेंद्र ने निम्न में से किस ग्रंथ को लिखा है? बताएंगे सभी। वेरी गुड, बारह अंगुल के बराबर होता है, याद रखना है। ठीक है, एक ताल बारह अंगुल के। हाँ इसको बताइए एटी फाइव आंसर होगा ऑप्शन सी, ये है कला विलास। नेक्स्ट पूछा गया है व्यक्तिपरक परिप्रेक्ष्य से विश्व का चित्रण एवं भावनात्मक प्रभाव के विरूपीकरण का प्रयोग एक सुविधा है किस चीज की? अभिव्यक्तावाद, अभिव्यक्तिवाद, प्रभाववाद, क्यूबिज्म, डॉडिज्म। बताइए 86 का क्या होगा? कहाँ चले गए सब भाई? ऑप्शन ए, ये है अभिव्यक्तिवाद। ठीक है, आगे पूछा गया है रंग पहिए में एक दूसरे के विपरीत रंगों को क्या कहते हैं? वही क्वेश्चन आ गया है जो हम पहले पढ़ चुके हैं। बताइए क्या कहते हैं हम इनको 87 में विपरीत को? तो यही है अपना पूरक। ठीक है, आगे नेक्स्ट है दिए गए विकल्पों में से भारतीय कला की विशेषता की पहचान करना है। बताइए क्या होगा 88 का? रवि जी कंट्रोल योरसेल्फ।
बताइए क्या होगा 88? चलिए आंसर की बात करेंगे, ऑप्शन सी ये है वर्णनात्मक। ठीक है, आगे चलते हैं। पूछा गया है दृश्य कला में किन कला रूपों का अन्वेषण किया जाता है? चित्रकला, बताइए क्या होगा? मूर्तिकला, नृत्य, वास्तुकला। बहुत मार खाओगे सही में। <laughs> सही में कुछ लोग ऐसे बिल्कुल से कहते नहीं है जैसे बच्चे मुंह लग जाते हैं जो, ऐसे ही ये दो तीन पर्सन ऐसे हैं कि बिल्कुल से लाड़ लड़ाने वाले हैं ये बच्चे। हाँ, ऑप्शन बी, इनको जितना लाड़ करो उतना कम है इनको। ऑप्शन बी होगा, ये है मूर्ति कला। ठीक है, अरे यार इसका ऑप्शन नहीं देखा हमने, एक सेकेंड। मूर्ति कला बस नहीं है और भी है, ये है चित्रकला भी है, मूर्ति कला भी है और साथ ही साथ आपकी वास्तुकला भी है। ठीक है, ये नृत्य नहीं होगा। कला रूपों का जो अन्वेषण किया है ना दृश्य कला में, तो याद रखना चित्रकला, मूर्तिकला, वास्तुकला, नृत्य नहीं होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है दृश्य कलाओं का संबंध किससे है? रूपात्मक तत्व से, अभिनय, संगीतात्मक ध्वनि से, शब्द, काव्य से। बताइए। हम्म, बताइए 90 का क्या होगा? हाँ, कला पूछा गया है दृश्य कलाओं का संबंध किससे है, ये पूछा है। ऑप्शन ए होगा, ये रूपात्मक तत्व से इसका संबंध है। ठीक है, हाँ आगे चलते हैं, ध्यान नहीं दिया था वो नीचे ही छूट गया था क्वेश्चन। हाँ बताइए इसका क्या होगा? स्वर्णिम आयत का सिद्धांत जो है वो किससे संबंधित है? रूप का आयतन, रूप का घनत्व, पनत्व, फिर है संयोजन परिप्रेक्ष्य, फिर है संयोजनात्मक अनुपात। बताइए 91, तो आंसर याद रखना है ऑप्शन डी हो जाएगा, यह है संयोजन, सॉरी संयोजनगत अनुपात, ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कला का उदात्त उद्देश्य क्या हो सकता है? परंपरा का संरक्षण, बताइए परंपरा का संरक्षण, भौतिक सुविधा और उपयोगिता, मनोरंजन, चेतना का शुद्धिकरण और सौंदर्य बोध। हम्म, 92। चलिए आंसर की बात करेंगे, उद्देश्य पूछा गया है और ये है आपका चेतना का शुद्धिकरण और सौंदर्य बोध, ऑप्शन डी हो जाएगा। आप लोगों के में पता नहीं क्यों नहीं चला करता है, यहाँ तो बिल्कुल सही चलता है नेट, कहीं भी कोई समस्या नहीं होती है, कहीं भी कोई समस्या नहीं होती है। देखो बिल्कुल सही है, बीच बीच में आवाज वो हो सकता है कि डगमगा जाती हो। हाँ हम्म, चल रही है मैम धड़ाके से। हाँ, धड़ाके से ही चलनी चाहिए क्लास, ठीक है। और याद है ना कल क्या होना है, कल, कल के लिए सुन लीजिए, कल के लिए कल सुबह 8 बजे क्लास होगी, सुबह से वो चलती रहेगी, मैराथन है, पूरी थ्योरी कंप्लीट करवाई जा रही है। फर्स्ट पार्ट उसका हो चुका है, सेकंड पार्ट आपका कल आने वाला है, ठीक है। तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। हाँ, कोमल जी कह रही है मेरा तो बहुत अच्छे से चल रहा है। हाँ चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। हम्म, ma'am no any problem, hmm, very good, ठीक है। चल एक सेकेंड रुकिएगा, हम एक चीज दिखाते हैं। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं।
क्लास चल रही है, ठीक है, हम अब लाइव हैं। हाँ, तो हमें ये दिखाना था कि ये जो क्लास है ना, अरे इसमें तो देखेगा ही नहीं ये कलर, ये जो आपको अभी दिखाया है हमने, ये 17 दिसंबर से स्टार्ट होने वाली है ये आपकी क्लास, ठीक है। लीजिए, ये जो क्लास है आपकी ये, ये 17 दिसंबर से स्टार्ट होने वाली है और ये क्लास होगी आपकी रात को 8 बजे, ठीक है। तो आप लोगों को 17 दिसंबर से इस, आ, मतलब बिल्कुल डेली जुड़ना है रात में 8 बजे, ठीक है। ये रैपिड क्लास होगी, रैपिड फायर क्लास, और इसमें आपके, इसमें आपको, हाँ चलिए ठीक है, रैपिड फायर जो क्लास होगी इसमें आपको पूरा कंप्लीट जितने भी फैक्ट ऐसे हैं जो आपको लगता है कि आउट ऑफ सिलेबस आ जाते हैं या फिर मतलब कुछ ऐसे फैक्ट हो जाते हैं जो आप लोग नहीं पढ़ते हैं और वही आपके घूम घूम के एग्जाम में आ जाते हैं। तो ये 15 मिनट की क्लास होगी ओनली। कितने मिनट की? 15 मिनट की क्लास होगी और इस 15 मिनट की क्लास में आपको लोगों को, आप लोगों को लगेगा कि हाँ हमने पूरी एक घंटे जैसी क्लास पढ़ ली है, ठीक है। 15 मिनट में हम उसको बहुत सारी चीजें बता देंगे आप लोगों को, ठीक है। चलिए फिर अब ऑफ करते हैं हम।